हे गाइस, देखिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं Biofil chemical के बारे में। देखिए Biofil chemical एक ऐसा स्टॉक है जिसे सभी लोग खरीदना चाहते हैं और ये स्टॉक ने बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट भी दिया है। देखिए ये स्टॉक में रिस्क एंड रिवॉर्ड दोनों फेवरेबल था, सही है। अभी भी देखो यस्टरडे ही मैंने दिखाया था भाई ये स्टॉक में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मुझे हुआ था। और ये यस्टरडे की अगर बात करें तो ये स्टॉक लोअर सर्किट में था। हाँ, ये स्टॉक यहाँ पर खुद ही देख सकते हैं, ये लोअर सर्किट में था और आज के डेट में यहाँ पर देख सकते हैं गजब का यहाँ पर जो है आपको अपर सर्किट देखने को मिला। देख लीजिए डायरेक्ट अपर सर्किट देखने को मिला, मतलब ये जो पहले छोटा छोटा लोअर सर्किट मारा था और अपर सर्किट मारा तो बहुत अच्छा था, सही है। अब देखिए ये क्या है कि ये स्टॉक बहुत सारे लोग नहीं खरीद पाए है कि नहीं भाई, बहुत सारे लोगों से ऐसा होता है कि छूट जाता है या उनसे मतलब लेट पता चलता है उनको तो वो नहीं खरीद पाते हैं कि नहीं। लेकिन दिक्कत की कोई बात नहीं होती, एक जाता है तो दूसरा आ जाता है, ये तो लोगों को पता ही होगा। इसलिए मैं बोलूँगा देखो ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ज़्यादा निराश होने की बात नहीं है, आराम से चुपचाप बैठो, आपको एक ना एक ऐसा स्टॉक मिल ही जाएगा। तो इसी तरीके से मैं आपको एक ऐसा भी स्टॉक बताने वाला हूं जो इस तरीके से आपको रिटर्न दे सकता है, लेकिन उसका मैं आपको बता देना चाहता हूं वो भी बिल्कुल Debt free कंपनी है, सही है, बिल्कुल Debt free है और जीरो pledge है, एक भी स्टॉक pledge नहीं है। और अपसाइड की मैं बात करूं तो वो कई गुना ऊपर जा सकता है, अभी कई गुना ऊपर जा सकता है। वो स्टॉक के बारे में अगर मैं बात करूं तो वो लगभग फाइव रुपीज़ के आसपास था और जब फाइव रुपीज़ से चलना स्टार्ट किया तो टू हंड्रेड रुपीज़ पे जाकर वो अपना दम तोड़ा था, टू हंड्रेड रुपीज़ सोचिए। फिर उसके बाद नीचे आना स्टार्ट किया, क्योंकि देखिए अगर आप निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक लोगे है कि नहीं, अगर आप निफ्टी फिफ्टी को स्टॉक अगर आप खरीदते हो तो आप नहीं बोल सकते कि भाई ये स्टॉक जो है मुझे 800% का या 1000% का आपको प्रॉफिट देता है, दे सकता है, वो भी एक साल में। बहुत मुश्किल है, है कि नहीं। आपको लगता है क्या रिलायंस आपको, रिलायंस आपको मान लीजिए 1000% का रिटर्न दे सकता है एक साल में, बजाज दे सकता है? नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि इनका जो बिजनेस है ना ये कॉन्स्टेंट रेट में इंक्रीज होते रहता, और ये जो छोटे वाले स्टॉक है ना ये कभी भी एकदम धक धक से ऊपर चले जाते हैं, इस वजह से। तो देखिए जिस कंपनी का नाम है मैं आपको दिखा देता हूँ, सही है, Keynote Financial Servic। देखिए भाई बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई स्टॉक का नाम मैंने नहीं देखा। देखिए वीडियो के अंदर होता है लेकिन मिस हो जाता है, मानता हूँ कोई दिक्कत नहीं है, कभी-कभी मुझसे भी गलती होती है, कभी आपसे भी गलती होती है। अब हंड्रेड परसेंट भाई कोई भी इंसान सही तो नहीं हो सकता ना, इसलिए कंपनी का नाम मैं आपको दिखा देता हूँ, है कि नहीं। और उसके बाद इसका शेयर का प्राइस लगभग सिक्सटी एट रुपीज़ के आसपास चल रहा है। आज के रेट में nine point nine nine percent मतलब टेन परसेंट के आसपास ये स्टॉक दौड़ रहा है। अभी देखिए इसका जो रिस्क एंड रिवॉर्ड है ना पूरी तरीके से फेवरेबल है, दिखाता हूँ कैसे। ये देख सकते हैं ये स्टॉक ना यही रेंज पे चलता है, ये रेंज से ज़्यादा ये नीचे जा ही नहीं सकता, इतना याद रखिएगा। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग चार्ट को रीड करते हैं जब बताते हैं भाई इसका जो है 200 डे का मूविंग एवरेज है या 100 डे का मूविंग एवरेज है, बताते हैं भाई ये लेवल को तोड़ देगा स्टॉक तो और नीचे जा सकता, पता नहीं है कि नहीं। तो ये स्टॉक ने एक लेवल बना रखा। उसके बाद से अगर आप देखोगे, अगर मैं इसका मैक्सिमम चार्ट दिखाना चाहूँगा तो यहाँ पर देख लीजिए ये स्टॉक एक बार लगभग फाइव रुपीज़ के आस, थ्री रुपीज़ के आसपास था, थ्री रुपीज़ के आसपास था, सॉरी मैंने फाइव रुपीज़ बोल दिया था। और ये देखिए टू हंड्रेड लेवल के आसपास चला गया था।
आप सोचिए भाई उनको कितना बड़ा प्रॉफिट हुआ होगा, हुआ होगा कि नहीं हुआ होगा। अब जब चाहो आप बेच के बीच में निकल सकते हो। उसी तरीके से ये स्टॉक दोबारा वही रेंज में आ चुका जहाँ पर पहले था, वही रेंज में आ चुका। अब देखिए ये थोड़ा सा देखिए पिद्दी से यहाँ से निकला है, है कि नहीं, तो निकलने की कोशिश कर रहा है, अगर मिलता है तो ले लेते हैं भाई। देखिए जो भी है, मैं आपको इस वीडियो में केवल नॉलेज दे देता हूँ। बहुत सारे देखिए बोल, बोलते हैं भाई कि ये अच्छे स्टॉक नहीं है, वो अच्छे स्टॉक है। मैं आपको बोलूँगा भाई, आ, मैं आपको बोलूँगा कोई भी स्टॉक खरीदो, वो अच्छे हैं या ख़राब है उसके बारे में थोड़ा सा एनालाइज करके आपको पता चल लगा है कि नहीं। ना ही दो रुपये का स्टॉक घटिया होते हैं और ना ही फाइव और टू थाउजेंड का स्टॉक घटिया होते हैं, सही है कि नहीं। बस ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कैसे एनालाइज करते हो, स्टडी करते हो और स्टॉक को सही तरीके से ढूंढते हो। अब देखेंगे भाई कितने लोगों ने डिलीवरी यहाँ पर उठाया है, तो यहाँ पर देख सकते हैं जो परसेंटेज ऑफ डिलीवरी है वो लगभग 70% लोगों ने अपना इंटरेस्ट दिखाया है और यहाँ से खरीद के अपने घर लेके गए हैं। घर लेके गए मतलब खरीदा है उन्होंने और कुछ भी नहीं, सही है ना। 70% लोगों ने तो खरीद लिया भाई, बचा कितना, 30% बचा है। अब ये भी फिर नहीं मिलेगा क्योंकि देखिए मिलता, देखिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कोई भी ऐसी चीज़ है जिसका डिमांड बहुत ज़्यादा हो वो बहुत कम लोगों को मिल पाता है। अब बहुत सारे लिए ये भी बोलना, ये भी बोलना चाहिए कि भाई आप तो ऐसे ऐसे स्टॉक बताते हो जो मुझे पता ही नहीं होता है कि नहीं, जो मुझे पता ही नहीं होता है, लेकिन इसको हम क्या कर सकते हैं, पता करना पड़ेगा ना हमें। अब देखिए पहले हमें मोबाइल के बारे में नहीं पता था, सभी लोगों को नहीं पता था, है कि नहीं, मोबाइल फ़ोन के बारे में नहीं पता था, लेकिन अब लोगों को पता चला, सही है ना। जैसे जैसे आप जितनी टेक्नोलॉजी की दुनिया में जाओगे उतना ज़्यादा आपका नॉलेज बढ़ते जाएगा। इसका मतलब ये नहीं ना कि ये स्टॉक आपको नहीं पता इसका मतलब ये कंपनी ख़राब है, है कि नहीं। हो सकता है कि हमारे नॉलेज में कोई कमी हो भाई, हम ही को अपग्रेड होने की ज़रूरत है, है कि नहीं है। तो स्टॉक में 70% लोगों ने दाव लगा दिया है। और देखिए आज के डेट में ये स्टॉक कितने में ओपन हुआ था, तो लगभग 65.10 में ओपन हुआ था, हाई गया था 68.80 में, लो गया था 65.10, 65.10, 65.10 दोनों है, और क्लोज हुआ 68.80 के आसपास ये स्टॉक है। और प्रमोटर्स की हिस्सेदारी अगर आप देखना चाहोगे तो यहाँ पर लगभग, यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँ तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी यहाँ पर लगभग 60, यहाँ पर 57% के आसपास है, देख सकते हैं 57% के आसपास है। और कंपनी पहले नुकसान में था, काफ़ी ज़्यादा नुकसान में था, लगभग मार्च है ये 27.73 के आसपास था, और अभी कंपनी प्रॉफिट में आ चुकी है, कंपनी ने रिकवर किया अपने आप को, प्रॉफिट में भी ये कंपनी आ चुकी है। और भाई ये कंपनी डिविडेंड अच्छा देती है। यहाँ पर देखोगे तो 2019 में और 2020 में दो बार कंपनी ने डिविडेंड दिया, लगभग वन या वन रुपीज़ जो दिया गया है पर शेयर करके, पर शेयर। अब देखिए एक छोटी सी कंपनी है ये, अभी आपको दिखाई दे रही है लगभग 68 के आसपास, पहले तो ये थर्टी रुपीज़ के आसपास थी, और वन रुपीज़ का ये क्या देता था, डिविडेंड ही देता था, मतलब 2% के आसपास, मोर देन अराउंड 2% के आसपास आपको डिविडेंड मिल जाता था। और जैसे कि मैंने बोला कंपनी का एक भी शेयर pledge नहीं है, यहाँ देख सकते हैं आप ज़ीरो ज़ीरो बताया जा रहा, और कंपनी लगभग वर्चुअली Debt free है, दोनों तरफ से अच्छी बात है हमारे लिए।
और देखिए मैं कमेंट करने से, आपके कमेंट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कोई भी स्टॉक मैं आपको खरीदने या बेचने नहीं बोल रहा हूँ, मैं बस आपके आंखों के सामने रख रहा हूँ और मैं बता रहा हूँ, देखिए मैं खरीद रहा हूँ और मैं बेच रहा हूँ, क्योंकि मैं आपको फोर्स नहीं कर सकता ना भाई, क्योंकि आपका पैसा है, समझ रहे हैं ना। जब प्रॉफिट होगा तो आपका होगा, लेकिन जब लॉस होगा तो भी आपका होगा, ये भी सोचना ना। तो इसलिए अपने ऊपर रिस्क लेना है, तो मैं खुद रिस्क ले रहा हूँ ऐसे स्टॉक के ऊपर, क्योंकि ज़्यादा पैसा बनाना है तो इस तरीके से आपको सोचना पड़ेगा। हालांकि मैं केवल नॉलेज दे रहा हूँ, अगर आपको सही लगा तो कंपनी को पहले आप फर्दर स्टडी कर सकते हो, है कि नहीं। ऐसा ना हो कि भाई बाद में आपको ब्लेम करना पड़े, ये है वो है ऐसे करके, ताकि आप लोगों को भी अच्छा लगे कि हाँ भाई मुझे भी कॉन्फिडेंट लग रहा है भाई कंपनी को प्रॉफिट दे सकती है तो मैं खरीद सकता हूँ, नहीं खरीद सकता हूँ। और डिस्क्लेमर भी देख सकते हो। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो, अपना डीमैट अकाउंट वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप अपना डीमैट अकाउंट एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको डीमैट अकाउंट फ्री में दिया जा रहा सही है ना, डीमैट अकाउंट के साथ साथ धीरे धीरे आपको नॉलेज भी दिया जाएगा। वैसे भी एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है ये अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। यहाँ पर एक ग्रुप है जहाँ पर आपको बताया जाता है क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, नहीं बेचना है, intraday, future option, short term, long term, ये सब कुछ आपको बताया जाता है। तो डीमैट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, ग्रुप में आप लोगों को नॉलेज वगैरह दिया जाता है। केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को दिया गया है।